नमस्कार, स्वागत है आप सबका kundli tv के इस प्रोग्राम में। जैसे कि सब जानते हैं कि 2020 वर्ष जो है ख़त्म होने वाला है। इसी के साथ 2021 का हर किसी को बेसब्री के साथ इंतज़ार है। हर कोई चाहता है कि जल्द से जल्द जो है 2021 साल आ जाए, ताकि जो भी 2020 में घटित हुआ है, जैसे कि सबसे बड़ी बात कोरोना, उसके वजह से जो नेगेटिविटी हर किसी के मन में भरी है उससे सब कोई छुटकारा चाहते हैं। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे कि जो 2021 है वो ज्योतिष के हिसाब से कैसा रहेगा, इस बारे में हम बात करने वाले हैं। लेकिन हमारे साथ जो गेस्ट जुड़े हैं आज सबसे पहले उनसे मिलवाते हैं। मेरे साथ जो गेस्ट जुड़े हैं वो है आचार्य अनिल वत्स जी। तो सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। स्वागत है आपका अनिल जी हमारे kundli tv के चैनल पर।
नमस्कार।
जी। तो जैसे कि हमने कहा कि हम बात करेंगे ज्योतिष के बारे में, सबसे पहला जो मेरा सवाल रहेगा आपसे अनिल जी यही रहेगा कि ज्योतिष के हिसाब से 2021 जो साल है, जो वर्ष है, वो कैसा रहने वाला है देश के लिए?
बहुत सुंदर प्रश्न किया आपने ये। और सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिए कि ज्योतिष का अर्थ होता है कि ज्योति का ईश कहाँ है।
जी।
और ज्योति का ईश की जब हम बात करें तो हमारे इस पृथ्वी के पास जो सबसे इम्पोर्टेंट तारा है उसे सूर्य कहते हैं।
जी।
और सूर्य के इर्द गिर्द ही ये सारे नवग्रह भ्रमण कर रहे हैं और भ्रमण करते हुए सबका अपना अपना मार्ग है, अपना अपना समय है कि कौन कब किस वक्त किस राशि में प्रवेश करेगा और उसके कैसे हम पर इम्पैक्ट पड़ते हैं, प्रभाव पड़ते हैं।
जी। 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 जी।
आपका प्रश्न बहुत कीमती है कि 2021 कैसा रहेगा, और मैं समझता हूँ 2020 की जो त्रासदी, जो दुख, जो कष्ट, जो विपदा कोरोना वायरस के कारण पूरी दुनिया को झेलनी पड़ी, वो कब जाएगा?
जी। जी। बिल्कुल।
मैं समझता हूँ एक तो बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न ये होना चाहिए।
जी। जी, जी।
तो मुझे ऐसा लगता है कि पहली बात तो ये है कि ये जो बीमारियाँ होती हैं ये क्यों होती हैं, कैसे होती हैं?
जी।
तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि दिसंबर में अभी एक ग्रहण का प्रभाव हमें ऐसा दिखाई दिया था जिसके अंदर सप्तग्रही, षटग्रही, सप्तग्रही योग आया था और उसमें राहु केतु के बीच में जब लगभग सब प्लेनेट आ जाते हैं तो उसे कालसर्प योग भी कहते हैं।
जी।
कभी-कभी एक आध प्लेनेट बाहर भी होता है।
जी। जी।
इसका प्रभाव सबसे ज्यादा पृथ्वी, because पृथ्वी भी सूर्य की परिक्रमा कर रही है और पृथ्वी की परिक्रमा चंद्रमा कर रहा है और चंद्रमा मन का कारक होता है।
जी। जी। जी।
तो पृथ्वीवासी और पृथ्वीवासियों में मनुष्य जाति और मनुष्य जाति हर एक के पास एक मन है। तो जब हम भयभीत हो जाते हैं भय के कारण, एक आदमी के पास बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी will power होती है कि मैं देख लूंगा जो भी होगा।
जी।
तो जिसका, जिसको हम इम्यून सिस्टम कहते हैं या जिसकी will power strong होती है, वो उससे फाइट भी करता है, लेकिन जिसका कमज़ोर होता है, अब जैसे विशेष रूप से कर्क राशि वाले जातक हो या चंद्रमा जिसका नीच का हो, और भी लग्नेश यदि छठे आठवें बारहवें हो, वीक हो, पाप ग्रहों के प्रभाव हो, तो ऐसी स्थिति में वो व्यक्ति बहुत जल्दी प्रभाव में आ जाता है। क्योंकि ये जो वायरस है ये वायु के माध्यम से, देखिए तीन प्रकार के दोष होते हैं, वात, पित्त, कफ। तो इस वायरस ने वायु और कफ के माध्यम से आ, हम लोगों को बहुत सताया, लोगों का इम्यून सिस्टम डाउन हो गया और परेशानी हुई। मैं समझता हूँ कि लगभग दिसंबर के महीने में, ये 2019 के दिसंबर में ये वुहान शहर में तो पहले से ही आ गया था चाइना में, लेकिन पूरी दुनिया में फैला और भारत इसके प्रभाव से वो भी प्रभावित रहा। मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रभाव राहु एक यदि अपने ही किसी नक्षत्र में हो, अपनी ही राशि में हो, अब जैसे अभी वर्तमान गोचर में भी हम देखेंगे तो ये प्रभाव जो है अब धीरे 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 जो इसकी मारक क्षमता है वो कम होती जा रही है।
जी।
2021 की खुशखबरी मैं आपको दे दूं, वैक्सीन हम लोगों के पास शीघ्र आ भी गई है और लोग इस प्रोसेस में हैं। और चाहे अभी एक नया भी पता चला है कि एक और भी वायरस इसका कोई भाग आया है जो कि बच्चों और युवाओं पे असर करने वाला है, भयभीत होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब इसका मारक प्रभाव उतना नहीं है जितना शुरू में था। वैक्सीन के कारण हम जल्दी इससे निजात भी पाएंगे। लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि ये कोरोना तो रहेगा, लेकिन जैसे अब देखिए कितनी भी बीमारियां आती हैं वो जाती नहीं हैं, इन्फ्लुएंजा हो, अब जिसको और कितने स्वाइन फ्लू था, तो ये सारी चीज़ें रहने वाली हैं। लेकिन अब हम वैक्सीन के कारण इसके भय से मुक्त होंगे और स्वभावता सब लोग निरोगी जीवन जिएंगे। बात करते हैं 2021 में ज्योतिष के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसा प्रभाव रहने वाला है। तो अभी 2021 की बात करें तो अगर रात के 12 बजे के बाद की हम लगन की बात करते हैं तो कन्या लगन के अंदर ये सारी बातें होंगी। The lord of ascendant is placed in the fourth house with Surya और बुध। सूर्य और बुध के साथ आने का कारण ये कि जनता में, क्योंकि लग्नेश बुध जो है वो धनु राशि में, गुरु की राशि में है, तो इसका अर्थ ये है कि हमें थोड़ा सावधान रहना होगा जनता के आक्रोश से। उन स्थानों पर जहां पर मैं ये कहूंगा कि जो हमारी भारतवर्ष की बीजेपी सरकार है और जो दूसरी सरकारें हैं, जो जिन भागों में दूसरी, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो वामपंथी हो, चाहे वो मार्क्सवादी हो, चाहे वो और किसी भी उसके हों, उनके कारण ये थोड़ा कष्ट हमें देखने को मिलेगा उनके विद्रोह के कारण, क्योंकि इस वक्त की स्थिति ये है कि जब कभी भी लगन का स्वामी बुध धनु राशि में आता है तो ये अपनी मित्र की राशि नहीं है इसकी, तो चौथा घर जनता का होता है, तो जनता से आक्रोश और परेशानियां तो हमें देखने को मिलेंगी।
जी। जी।
लेकिन बुध दशम दृष्टि, सप्तम दृष्टि से दशम भाव को देखता है।
जी।
लेकिन राज्य सरकार जो होगी, देश की जो हमारी मोदी सरकार या बीजेपी की जो सरकार होगी, वो धीरे धीरे इनके ऊपर होल्ड कर लेगी। वो होल्ड करने पर जनता के ऊपर जो ये आक्रोश, चाहे वो इस वक्त के किसान का आंदोलन हो, चाहे कोई और आंदोलन आने वाले हों, उनके ऊपर काफी कंट्रोल होता चला जाएगा।
जी।
एक बात।
जी। जी।
लेकिन ये बात मानने वाली है कि बुध बृहस्पति जो है वो लग्नेश का मित्र नहीं है और गुरु जो है इस वक्त चतुर्थ और सप्तम का स्वामी है। चौथा घर जनता का है, सप्तम भाव जनता के अपने राज्य का है, अपने खान पीन का है, अपनी गृहस्थी का है।
जी।
तो इस स्थिति में अगर देखेंगे तो गुरु इस वक्त पंचम भाव में नीच का चल रहा है, पंचमेश शनि के साथ, तो उसे नीचता भंग तो मिलता है।
जी।
इसका अर्थ यह होता है कि जनता से आक्रोश भी आएगा, आर्थिक दृष्टिकोण से भी ये तकलीफें आएंगी, दूसरे लोग अब चाहे वो चाहे वो दंगे के दृष्टिकोण से करें, किसी भी तरीके से सरकार के विरुद्ध कुछ ना कुछ अपना जनादेश बनाने के लिए दूसरी जो हमारे बीजेपी के अलावा जो और आ, सरकारें होंगी, दूसरे लोग पार्टी के लोग होंगे, वो ये चीजें जारी रखेंगे।
जी। जी।
और ये गुरु जब मकर से फिर कुंभ, मकर राशि से कुंभ में प्रवेश करेगा, तो जब ये कुंभ में जाता है तो दो महीने का पीरियड एक ऐसा रहेगा जिसके अंदर हमें एक बात ध्यान देनी होगी कि जो गुरु है वो चतुर्थ का स्वामी होके जब पंचम भाव में जाएगा, पंचम भाव शत्रुओं का होता है, रोग का, कर्जों का, देनदारियों का और विरोधियों का, कोर्ट कचहरियों में जाने का, तो ये नाना प्रकार की बातें प्रखर होंगी।
जी। जी।
इसके बावजूद सरकार अपने विवेक से, बुद्धि बल से जनता का विश्वास हासिल करेगी।
जी, तो आखिर में ये कहा जा सकता है कि सरकार ही जीतेगी।
जनता जागरूक, उनको पता चल रहा है कि जो लोग भी आडंबर करेंगे, षड्यंत्र करेंगे, गुमराह करेंगे, जनता जाग रही है, विवेकपूर्ण हो रही है।
जी।
अब वो पहले वाली बात नहीं है, सोशल मीडिया के माध्यम से सारे लोग बहुत एक्टिव हैं।
जी। जी, जी।
तो ये सच है कि विरोधी जन भी अपने आंदोलन और अपनी बातें जारी रखेंगे, तंग करते ही रहेंगे।
जी।
बिस्तर आसानी पे सोने वाला राजा का नहीं होगा, उसके नीचे कंटक तो रहेंगे, लेकिन धीरे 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 वो इनके ऊपर हावी हो जाएंगे और देश मेरा समृद्धि की ओर बढ़ता हुआ मुझे दिखाई देता है।
जी। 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 चलिए अब अगला सवाल लेती हूँ। अगला सवाल मेरा है कि प्रधानमंत्री हमारे जो हैं नरेंद्र मोदी जी, उनकी कुंडली में भी जो है केतु का, लगन में केतु का गोचर होगा, तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा उनके जीवन पर, साथ ही साथ हमारे देश पर क्या जो हालात है, जैसे कि आपने बताया कि हालात कैसे हो सकते हैं, स्थितियां आगे चलकर कैसी हो सकती हैं, उनकी कुंडली में ये जो गोचर हो रहा है उसका क्या प्रभाव पड़ेगा?
बड़ा अच्छा प्रश्न किया आपने।
जी।
जहाँ तक नरेंद्र मोदी जी की बात है तो आ, मुझे अच्छी तरह याद है कि 2014 में मैंने उनके लिए भविष्यवाणी भी करी थी और उस वक्त मैं पुणे में था।
जी। जी।
और पुणे के अंदर मैंने ये आठ और नौ मई को मैंने वहाँ लिखा हुआ था कि ये 300 के लगभग एनडीए की सरकार आएगी, नरेंद्र मोदी विरोधियों का सुपड़ा साफ कर देंगे।
जी। जी।
अब गोचर में जब केतु आता है, केतु कुजवता, केतु कुजवता यानी मंगल की तरह काम करता है। उनके वृश्चिक लगन की कुंडली है। वृश्चिक लगन में इस वक्त दो ग्रहों का गोचर स्पष्ट दिखाई देता है। नरेंद्र मोदी जी की पत्री में मंगल लगन में है और चंद्रमा भी है। चंद्रमा यद्यपि नीच का है, भाग्येश जब नीच का होकर लगन में आता है तो उसे नीच भंग भी मिलता है। तो नरेंद्र भाई मोदी की पत्री में जब गोचर की बात करें तो शुक्र और केतु लगन में आ रहे हैं। शुक्र और केतु का गोचर होगा और राहु सप्तम भाव में होगा। केतु भी मंगल की तरह ही काम करेगा। तो मुझे इतना कहना है कि नरेंद्र भाई धीरे धीरे जनता का विश्वास हासिल करेंगे।
जी।
विरोधी शक्तियां यद्यपि नाना प्रकार के वैचारिक उनकी जो विचारधारा होगी वो कितनी भी विपरीत हो, आर्थिक दृष्टिकोण से, सामाजिक दृष्टिकोण से, राजनैतिक दृष्टिकोण से, सेना के दृष्टिकोण से, धीरे धीरे मनोबल नरेंद्र भाई मोदी का बढ़ेगा और ये हमारा देश बिल्कुल विश्व गुरु बनने की स्थिति में आगे बढ़ता हुआ चला जाएगा।
जी। जी।
शुक्र जो कि नरेंद्र भाई मोदी की पत्री में सप्तमेश और द्वादशेश है, जब ये लगन में आएगा, यद्यपि वृश्चिक लगन वाले जातकों के लिए शुक्र बहुत अच्छा प्लेनेट नहीं होता, तो इनको ये इस बात का ध्यान रखना है कि जो विरोधी लोग होंगे या अन्य जाति के लोग होंगे, अब जैसे मुसलमान लोग हैं या अन्य जाति के हिंदू मुस्लिम, हिंदुओं को छोड़ के जो अन्य जाति के लोग हैं, शुक्र जो है वो विरोधी विपरीत जातियों के गुरुदेव माने जाते हैं।
जी। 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 जी।
जब शुक्र लगन में आएंगे तो इनको बहुत ध्यान रखना है कि जितने भी हमारे देश के नागरिक हों उनके हितों का, सुरक्षा का ध्यान रखते हुए इनको आगे बढ़ना चाहिए।
जी।
अगर ये ऐसा करेंगे तो इनको उनका विश्वास मत प्राप्त होगा, खास करके जम्मू कश्मीर में, अरुणाचल में, और विशेष रूप से चीन के साथ मिलती हुई हमारी जितनी सीमाएं होंगी, नेपाल के साथ मिलती हुई जितनी सीमाएं होंगी, पाकिस्तान के साथ मिलती हुई जितनी हमारी सीमाएं होंगी, नरेंद्र भाई मोदी उन सबके हितों का ध्यान में रखते हुए अगर आगे चलेंगे तो मुझे लगता है परेशानियां तो आएंगी, लेकिन धीरे धीरे ये केतु का गोचर उनको यश कीर्ति देगा, आर्थिक दृष्टिकोण से भी देगा, सामाजिक दृष्टिकोण से भी देगा।
जी। जी।
यद्यपि परेशानियां, चिंताएं बहुत रहेंगी, लेकिन धीरे धीरे नरेंद्र भाई मोदी विजयश्री की ओर बढ़ते हुए दिखाई देते हैं।
जी, यानी उन्हें हर फैसला जो है समाज के हित के लिए करना होगा, फैसला लेने से पहले उन्हें ये चीज़ सोचनी होगी। जी, 2020 के बारे में हमने जाना था, 2021 के बारे में हम जान रहे हैं आचार्य जी से कि 2021 कैसा होगा। अब अगला सवाल मेरा है, क्योंकि 2021 में इलेक्शंस होने वाले हैं, चुनाव होने वाले हैं, असेंबली इलेक्शंस होने वाले हैं पांच राज्यों में, तो उन पांच राज्यों के बारे में मैं चाहूँगी आप एक एक करके बताएं कि भविष्यवाणी क्या कहती है, ज्योतिष क्या कहता है कि इन सब में से किसकी जीत होने वाली है। तो सबसे पहले जो मैं बात करूंगी वेस्ट बंगाल और केरला के बारे में बात करूंगी कि यहाँ पर जो चुनाव हो रहे हैं इनमें से ज्योतिष की भविष्यवाणी क्या कहती है कि क्या रिजल्ट्स होंगे।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका ये।
ज्योति जी, जैसे आपने कहा कि केरला और वेस्ट बंगाल के बारे में, तो इतना तो तय है जैसा कि मैं देख पा रहा हूं कि चतुर्थ भाव का जो गुरु है वो नीच का है।
जी। जी।
इसका अर्थ यह है कि जो भी सरकार वहां चल रही होगी उसके प्रति लोगों में अविश्वास, उसके प्रति लोगों में विद्रोह, उसके प्रति लोगों के मन में कुछ ऐसी स्थितियां प्रकट हो रही हैं जिससे कि मुझे लगता है कि कुछ सत्ता परिवर्तन के संकेत आ रहे हैं। सत्ता परिवर्तन के संकेत का अर्थ यह है कि अपनी जो सरकार ने जो जनता के हित में काम करने चाहिए थे तो जनता उससे उतनी संतुष्ट नहीं होगी और इसका रिजल्ट ये निकलेगा कि संभवतः जो सरकार इस वक्त चल रही है उनको परेशानी होगी और हो सकता है कि जो जनाधार वो अब लेके चल रही हैं वो जनाधार खो भी दें। इसके स्पष्ट संकेत दिखाई देते हैं। ऐसे ही आपने केरल की बात करी है, केरल के बारे में भी मुझे आपसे ये कहना है कि यद्यपि जो सरकार केरल के अंदर चल रही है, जनाधार केरल का अभी जिस भी सत्ता को मिला हुआ है, जिस भी पार्टी को मिला हुआ है, वो उनका बरकरार रहेगा वहां पर। पर यह निश्चित रूप से मैं कह सकता हूं कि वहां भी वोट थोड़ा डिवाइड होगा। डिवाइड होने के बावजूद वहां पर अगर बीजेपी की हम सीधी सीधी बात करें तो उसका प्रभाव अभी इतना दिखाई नहीं देता, लेकिन जो दूसरी सरकारें हैं मिलजुल के जो वो काम करेंगी उसके कारण जनता में थोड़ा डिवाइड हो रही है जनता, तो निश्चित रूप से जो अब चल रहा है वो हिसाब टूटेगा।
जी। जी।
दूसरी पार्टियों की तरफ भी ये जनाधार जाता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन बीजेपी का जनाधार वहां दिखाई अभी नहीं देता।
जी। जी, तो वेस्ट बंगाल और केरला के बारे में हमने बात की है। अब पौंडीचेरी के बारे में आचार्य जी आप क्या कहेंगे कि वहाँ पर ज्योतिष की भविष्यवाणी क्या है, वहाँ पर क्या हालात होंगे, कौन जीतेगा या कौन सा पक्ष जो है ज़्यादा मजबूत दिखाई देगा?
पांडिचेरी के बारे में मुझे ये कहना है कि वहाँ की जो जनता है, क्योंकि होता क्या है कि मेरे विचार चाहे ना भी मिलते हों, मेरे विचार चाहे जनाधार मैं अपना बदल भी लूँ, लेकिन कितने लोग वोट देने जाएंगे, ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है।
जी, बिल्कुल।
क्योंकि अगर जनाधार मेरे मन में तो है कि ये चीज़ बदलनी चाहिए, लेकिन मैं वोट देने नहीं पहुंचूंगा तो वो रिजल्ट फिर नेगेटिव हो जाते हैं।
जी।
अगर वहाँ वोटिंग बहुत सही हो गई, सही तरीके से हुआ, तो वहाँ भी जनाधार बदलता हुआ दिखाई दे रहा है और ये सत्ता पक्ष के फेवर में जाता हुआ दिखाई दे रहा है, अगर वोटिंग ठीक हो गई।
जी। जी। जी।
अगर वोटिंग ठीक नहीं हुई तो फिर वो क्या हिसाब होता है कि फिर आपस में आपको पता ही है कि मिलजुल के दो तीन पार्टियां मिलके फिर कैसे अपनी सत्ता बनाएंगी।
जी। जी, जी।
लेकिन ये निश्चित है कि अगर प्रॉपर वे में सब लोगों ने जागरूक रहते हुए वोट दिए तो इस वक्त ये तय है कि परिवर्तन के संकेत दिखाई देते हैं।
जी, मगर ज्योतिष क्या कहता है, ज्योतिष के हिसाब से रिजल्ट्स क्या होने चाहिए?
सूर्य और इस वक्त जो मेन प्लेनेट है बुध, बुध आदित्य योग इस वक्त धनु राशि में चल रहा है और ये दशम भाव को देख भी रहे हैं।
जी।
ऐसी स्थिति के अंदर ये बात तो तय है कि जिस वक्त जो भी सरकार है वहां पर जनता का जनाधार उसके विपरीत बदलता हुआ दिखाई दे रहा है।
जी, यानी विपरीत होगा जो भी होगा। जी।
लेकिन अगर वोट प्रॉपर हो गया तो विपरीत का रिजल्ट आएगा, अगर वो प्रॉपर नहीं हुआ तो फिर मामला जो है आप समझदार हैं, ऐसी स्थिति में क्या होता है कि फिर हम दो चार लोगों को मिला के पार्टी बना के एक नई सत्ता में आ जाते हैं, खिचड़ी बन जाती है फिर।
जी। जी। जी, जी, बिल्कुल। जी, बिल्कुल। अब असम के बारे में बात कर लेते हैं। असम और तमिलनाडु में भी होने वाले हैं इलेक्शंस, असेंबली इलेक्शंस होने वाले हैं, तो उनका क्या रिजल्ट्स रहेगा? क्या वहाँ पे भी ऐसे कुछ हालात बनते दिखाई रहे हैं जैसे आपने कहा कि विपरीत हो सकता है, तो यहाँ पर क्या हो सकता है, क्या परिणाम निकल सकते हैं?
देखिए, इसमें एक बात तो बिल्कुल तय है कि नरेंद्र भाई मोदी की जन्मपत्री में वृश्चिक लगन आता है और इस स्थिति में मुझे ऐसा लगता है कि देश की जनता यद्यपि आर्थिक दृष्टिकोण से अब कोविड की वजह से एक साल तक बहुत दुखी रही है, प्रभावित रही है, लोगों के धंधे खत्म हो गए हैं, किसान परेशान हुए हैं, जो जेन्युइन किसान हैं, मैं उन किसानों की बात नहीं कर रहा जो किसान है ही नहीं और जो अपनी राजनीति की रोटियां सेक रहे हैं, उनकी बात मैं नहीं कर रहा।
जी। जी। जी।
वो लोग जो किसान नहीं हैं या वो लोग जो जेन्युइन नहीं हैं, जो लोग अपना एजेंडा लेके अपने आप को चमकाने के दृष्टिकोण से किसी भी प्रकार के आंदोलन के साथ जुड़े हुए होंगे, जनता उन्हें पहचान रही है और ऐसी स्थिति में जो धूर्त लोग होंगे वो सफल नहीं हो पाएंगे।
जी।
तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी स्थिति में सरकार बीजेपी के पक्ष में जाता हुआ मुझे दिखाई देता है कि वहां का जनाधार इनके पक्ष में जाएगा। और अगर इन्होंने वोटिंग बिल्कुल प्रॉपर करी है, मैं बार-बार बोलता हूं, तो निश्चित रूप से ये समझ लीजिए कि कांटे की टक्कर दिखाई देती है और इस टक्कर के अंदर आखिरी उतार चढ़ाव के अंदर सरकार के पक्ष में जाता हुआ जनाधार दिखाई देता है।
जी, जी, बिल्कुल। जी। जी, तो यानी ये देखने वाला होगा कि क्या रिजल्ट्स आते हैं या और क्या परिणाम निकलते हैं। हमने राजनीति के पक्ष में जान लिया है कि क्या भविष्य होगा, क्या जो इलेक्शंस हैं उनके रिजल्ट्स क्या होंगे, ज्योतिष क्या कहता है। अब बात कर लेते हैं देश की आर्थिक स्थिति के बारे में। तो आचार्य जी, देश की आर्थिक स्थिति जिसे कि आप जानते हैं कि कोरोना के कारण और काफ़ी और भी कारण है जिसकी वजह से आर्थिक स्थिति कहीं ना कहीं डगमगाती हुई नजर आ रही है। 2021 में चलकर क्या ये आर्थिक स्थिति जो है वापस अपनी पटरी पर आ पाएगी? क्या आर्थिक स्थिति पहले से मजबूत होगी या नहीं?
बहुत कीमती प्रश्न है आपका ये।
जी।
ऐसा समझ लीजिए कि बीजेपी की सरकार 2014 से इस देश के ऊपर है, छह साल इनको हो गए हैं।
जी।
तो पुराना जो ढांचा हमें मिला था सत्तर साल से जो पूर्व सरकारों ने काम किया, उन सरकारों के काम करने में और बीजेपी के अंदर विशेष रूप से आ, मेरा ध्यान नरेंद्र भाई मोदी की तरफ रहता है, क्योंकि कहते हैं ना जैसा राजा होता है वैसी ही प्रजा होती है।
जी। जी।
नरेंद्र भाई मोदी के बारे में एक बात हमने नोट करी है कि ये जुझारू व्यक्ति हैं, मेहनती व्यक्ति हैं, इन्होंने बहुत मेहनत के साथ जनता के साथ जुड़े हैं, इन्होंने सफाई शौचालय बनवाए और गरीब लोगों के साथ जुड़े, किसानों के तरफ ध्यान दिया, उनके बैंक अकाउंट में दो दो हज़ार रुपए डलवाए, बहुत सी ऐसी योजनाएं शुरू करी हैं।
जी।
और इनका जो उद्देश्य है वो ये है कि जो जनाधार है, जो गरीब जनता है, उसको कहीं ना कहीं लाभ पहुंचे। आपने देखा होगा कि जितने मीडिएटर्स थे, मीडिएटर्स के कामों को हटा करके डायरेक्ट लोगों से संपर्क करने वाली योजनाएं बनाई हैं और इस योजनाओं के कारण मीडिएटर्स को प्रॉब्लम भी हुई है, क्योंकि जो वो मीडिएटर्स बीच में आके फ़ायदा उठाते थे, अब इन्होंने कोशिश की है कि ये फ़ायदा सीधा जनता को पहुंचे।
जी। जी।
तो इसमें परेशानियां तो हुई हैं, लेकिन अब धीरे-धीरे ये जीडीपी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, आगे बढ़ता हुआ 2021 में ज्योतिष के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा रिजल्ट इसका निकल के आएगा, because the lord of ascendant is placed in the fourth house and aspecting the tenth house.
जी।
तो टेंथ हाउस जो होता है वो इतना पावरफुल होता है कि चौथे घर से ज्यादा बलवान सातवां घर होता है, सातवें से ज्यादा बलवान दसवां घर होता है।
जी।
तो now tenth house Lord जो है, बुध जो है, फिनेंस का है, जनता से जुड़ा हुआ है, खेती से जुड़ा हुआ है, फाइनेंशियल हमारी जितनी भी स्कीम्स हैं उनसे जुड़ा हुआ है।
जी। जी। जी।
अब इसके अंदर हमने एक चीज़ और भी देखी है जो मुझे बोलना चाहिए, कहना चाहिए कि जो छठा भाव है वो शनि से रिलेटेड है, जो जनता से, जो मजदूर से, जो सर्वहारा वर्ग से, जो श्रमिकों से जुड़ा हुआ है।
जी।
इन लोगों की जो परेशानियां हैं उनको यदि मोदी जी देखेंगे धीरे धीरे तो ये आगे बढ़ता हुआ होगा। अब जैसे मेक इन इंडिया की हम बात कर लें, अब एक जागृति तो आई है कि अब हम बाहर से सामान नहीं मंगा रहे, अपने भीतर से।
जी। जी।
कोविड के अंदर आपने देखी है सारी वैक्सीन्स इंडिया में बन रही है, हमारे डॉक्टरों की जितनी भी नीडल्स हैं, जितने उनके ड्रेसेस हैं, वो इंडिया के अंदर बन रही हैं।
जी, जी। जी, जी।
अब ये चीज़ तो जागृत हो चुकी है, देश का भविष्य बहुत सुरक्षित है, धीरे धीरे आगे जाएगा।
जी। जी।
यद्यपि जब ये शुरू में आपने देखा नोटबंदी हुई तो लोगों को बहुत परेशानियां हुई, लेकिन वो परेशानियों से भी बड़ी एक और बहुत बड़ी परेशानी थी जिस पे हमने विजय पाई।
जी। जी।
जो लोग बाहर से हमारा धन का, आपको पता ही है कि जितने भी अब आतंकवादी या जितने भी देशद्रोही लोग थे, उन्होंने हमारे देश में कितना रुपए का हिसाब किताब गड़बड़ कर दिया था।
जी। जी।
तो जब नोटबंदी हुई तो असल में आघात तो उनको पहुंचाना था, लेकिन आम जनता भी उससे पिसती है, परेशान होती है।
जी।
देश का भविष्य सुरक्षित है, इस कारण से भी हमारी सेनाओं के पास वर्दी है, हमारी सेनाओं के पास वीपन है, हमारी सेनाओं के पास अब बहुत अच्छे आयुध के केंद्र हैं, जहाज हैं।
जी।
हमारे पास अब देश की जो सुरक्षा है वो जवानों के हाथ में है। जवानों के पास जैकेट्स हैं, जवानों के पास अब गन वो एक दुनाली वाली नहीं है, अब उनके पास ये सारा रुपया जो रुपया हमने कमाया वो अपनी देश की सुरक्षा के लिए लगा दिया।
जी, जी। जी। जी।
और विश्व में नरेंद्र भाई मोदी एक विश्व नेता की तरह निकल के आए हैं।
जी।
इनकी पत्नी भी बहुत बलवान है, केतु इनके लगन में गोचर कर रहा है, इन, ये आध्यात्मिक व्यक्ति हैं और धीरे धीरे भारत उन्नति की ओर बढ़ता हुआ दिखाई देगा। यद्यपि परेशानियां तकलीफें इनको मिलेंगी और स्वास्थ्य का इनको ध्यान रखना चाहिए, ये बात एक बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत के किसी भी नेता के मैं बारे में मैं कहना चाहता हूं, उन्हें अपनी हेल्थ इशू का ध्यान रखना है और खास करके उन्हें अपनी सुरक्षा का भी ध्यान रखना चाहिए, ताकि दूसरे लोगों को मौका ना मिले कि वो किसी भी प्रकार की कोई दुर्घटना कर दें।
जी, तो देश की आर्थिक स्थिति के लिहाज से जैसे कि आचार्य जी ने बताया कि हमारी आर्थिक स्थिति आगे चलकर और अच्छी होने वाली है, तो इस चीज़ को लेकर तो किसी को भी चिंता नहीं होनी चाहिए। अब आपका और समय ना लेते हुए मैं आज आखिरी सवाल लूँगी आपसे। आखिरी सवाल मेरा ये है कि 2021 जो वर्ष है, जो संवत है, अगर देखा जाए तो संवत का दिन जो है मंगलवार है, तो इसका क्या प्रभाव रहेगा और कैसे ये जो 2021 की शुरुआत होने वाली है, कैसे जो है देश के लोगों को कैसे खुशी देगी?
जी, बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने। देखिए, इस वक्त की सबसे बड़ी बात यह आपको बता दें कि मंगलवार, मंगल को सेनापति कहते हैं, इसे स्कंद कहते हैं।
जी।
ये हमारे शरीर की दोनों भुजाएं हैं।
जी।
हमारी सेना, हमारी पुलिस और हमारी जितनी भी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं और अन्य जितने भी हमारे सुरक्षा के विधान हैं, मंगल उसका कारक है। मंगल भाइयों का भी कारक है। आस्तीन के सांपों से बचना होगा, जो हमारे मुख पे तो हमारी बातें करते हो पर विरोधियों से मिल जाते हो, देश के दूसरे लोगों से साथ मिलके उनके पक्ष में नारे लगाते हो, ऐसे धूर्त और ऐसे आस्तीन के सांपों से बचना होगा।
जी। जी।
मंगल कहता है निगाह पैनी रखो, आस्तीन के सांपों पर ध्यान रखो, दुश्मन बाहर ही नहीं है, दुश्मन तुम्हारी आस्तीन के पास ही बैठा है।
जी।
तो ये दृष्टि मंगल देता है।
जी।
मंगल कहता है कि थोड़ा तुम्हें ध्यान रखना होगा और निश्चित रूप से मंगल इस वक्त मेष राशि का, अपनी राशि का होकर सिक्स हाउस में है एंड एस्पेक्टिंग द असेंडेंट, तो इसका अर्थ ये होता है कि देश सुरक्षित रहेगा और निश्चित रूप से मंगलवार का दिन देश को, सेनाओं को, सुरक्षा के कर्मचारियों को, पुलिस को और हमारी जितनी भी फोर्सेस हैं, हमारे जितने वैज्ञानिक हैं, हमारी जितने मजदूर जो सर्वहारा वर्ग से जमीन से जुड़े हुए लोग हैं, इन सबको कठिनाइयां और परेशानियां इनके जीवन में आती रहेंगी, लेकिन इसके ऊपर अंततः विजयश्री अवश्य हमको प्राप्त होगी।
जी। जी।
तो मंगल का दिन हमें मुकुट पहनाता है, जो हमें विश्व में विश्व गुरु बनने की ओर प्रेरित करता है। तो ये मंगल का दिन समस्याएं और कष्ट भी लाएगा। हमें जागरूक रहना होगा विस्फोटों से, हमें जागरूक रहना होगा दंगों से, फसादों से, और इस स्थिति पे अगर हमने कंट्रोल किया तो निश्चित रूप से भारत विश्व गुरु की ओर अग्रसर होगा।
जी।
जय भारत।
तो देश के बारे में हमने जान लिया है कि 2021 जो है वर्ष है जो नया आने वाला है, देश के लिहाज से कैसा रहेगा, ज्योतिष की भविष्यवाणी क्या कहती है। अब छोटा सा जो आखिरी मेरा सवाल रहेगा आपसे आचार्य जी, वो ये रहेगा कि जो लोग new year को लेकर बहुत ज़्यादा नववर्ष की हर एक किसी को जो है बहुत सी एक्साइटमेंट होती है, हर कोई चाहता है कि ये साल हमारा अच्छा गुजरे, तो मैं चाहूँगी थोड़ा सा आप विवरण करें इस बात पे कि जातकों के लिए कैसा रहेगा, क्या ये 2021 ओवरऑल हर किसी के लिए खुशियाँ ही लेकर आएगा?
ज्योति जी, बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। चलिए मैं बारह राशियों के बारे में थोड़ा संक्षेप देता हूं आपको। मेष राशि अश्वनी भरणी कृतिका तीन नक्षत्रों से प्रभावित ये राशि होती है। मेष राशि जातकों के लिए खुशखबरी मैं दे रहा हूं, क्रोध और अपने आक्रोश को और अभिमान को संभाल के रखें। यदि आप स्वाभिमान के साथ जिएंगे तो निश्चित रूप से आप यदि पुलिस में हैं, मिलिट्री में हैं और यदि आप डॉक्टर वगैरह हैं, सर्जरी वगैरह करते हैं तो आपको सफलता की प्राप्ति होगी। यद्यपि संघर्ष और स्ट्रगल भी जीवन में रहेगा और खास करके पत्नी की सेहत का ध्यान रखेंगे तो मुझे लगता है आर्थिक दृष्टिकोण से और एक और नौकरी के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए ये समय अच्छा ही जाएगा। आइए वृषभ राशि की बात करते हैं। इसके स्वामी होते हैं शुक्र, रूप के, ऐश्वर्य के, ज्ञान के, अध्यात्म के ये देव होते हैं। राहु संक्रमण, राहु का जो विचरण है गोचर में, वो वृषभ राशि पे है। राहु क्या करता है, पिछले जन्मों के कर्मों को ओपन करता है। तो राहु जब लगन में है तो स्वभावतः केतु और खास करके शुक्र सप्तम भाव में आएंगे। पत्नी के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना है, चारित्रिक दृष्टिकोण से ठीक बने रहना है। और चूंकि शुक्र is aspecting ascendant, सो यो यो भाव स्वामी युक्त स्वामी दृष्ट तस्य तस्याति वृद्धि। शुक्र की दृष्टि के कारण रूप, ऐश्वर्य, धन समृद्धि की प्राप्ति भी होगी। लेकिन आपको अपने खास करके ध्यान रखना है किडनी वगैरह का, यूरिन इन्फेक्शन, यूरिक एसिड ना बढ़े, इस विषय पे ध्यान रखिएगा। पार्टनरशिप मत करिएगा, उसमें आपको फायदा नहीं होने वाला, ये खास बात है। मिथुन राशि की बात करते हैं जिसके स्वामी है बुध। अब देखिए मिथुन राशि और, और कन्या राशि दोनों के स्वामी बुध हैं। इसमें क्या है, सबसे खास फायदा क्या होने वाला है मिथुन राशि के जातकों के लिए? सूर्य बुध, Budh is aspecting the ascendant. देखिए ये फलित मैं गोचर के माध्यम से कर रहा हूं, तो निश्चित रूप से मान सम्मान की प्राप्ति होगी और खास करके शेयर मार्केट के अंदर अगर रुपया लगाएंगे तो उसमें आपको फायदा होगा, लेकिन सोच समझ के लगाइएगा, आपके पास उसका अनुभव होना चाहिए। और सबसे खास बात यह, फास्ट ड्राइविंग मत करिएगा। मंगलवार वाले दिन लड़ाई झगड़े से आपको बचना होगा और व्यर्थ किसी के ऊपर दोषारोपण चुगली मत करिएगा, बहुत अच्छा जाएगा। हेल्थ इश्यूज के बारे में अपने आप को ध्यान रखना है। अगर आप खेलते हैं तो ध्यान रखिए, बाउंसर वगैरह पड़े क्रिकेट में तो सिर को बचाना है, सिर में चोट या सरदर्द की प्रॉब्लम हो जाती है। कर्क राशि की बात करते हैं। कर्क राशि जिसके स्वामी चंद्रमा होते हैं, चंद्रमा मन सो जाता, मन के कारक होते हैं ना ये चंद्रमा। तो चंद्रमा की जो स्थिति है उसके बारे में मैं आपको बोलना चाहता हूं, खास करके गुरु और शनि की दृष्टि है, अतः पत्नी के स्वास्थ्य का यहाँ पे ध्यान रखना है। और अपने घुटने में अगर पेन वगैरह आ रहा है तो आप डॉक्टर से ट्रीटमेंट कराते रहिएगा, योग प्राणायाम करते रहिएगा। पेट संबंधी तकलीफें तंग कर सकती हैं। स्पाइन के अंदर अगर, अगर आप स्पोर्ट्समैन हैं तो इतना, या आपको व्यायाम करते हैं तो ध्यान रखिएगा कि आपकी स्पाइन में कोई तकलीफ वगैरह ना हो। फाइनेंशियल स्टेटस बहुत बढ़िया रहेगा, स्वाभिमान आप बहुत ज़्यादा हैं और तर्क वितर्क तो बहुत करते हैं। तर्क करनी अच्छी बात है, कुतर्कों से बचेंगे तो बॉस के साथ संबंध बुरे नहीं रहेंगे, लेकिन बॉस से तुम्हारी कहाँ बनती है कर्क, क्योंकि तुम खुद स्वाभिमानी हो, झुकना तुम्हें पसंद नहीं है। चलिए सिंह राशि की बात करते हैं। स्वामी होते हैं इसके सूर्य, स्वाभिमानी हैं और सबसे बड़ी बात यह है राज करना।
जी।
बातचीत करने में बड़े चतुर होते हैं, फाइनेंशियल स्टेटस बहुत बढ़िया रखते हैं, किस तरह धन की हमें प्राप्ति हो, ये आपके स्वाभाविक गुण हैं। और हाँ, एक बात और भी कि वायु दोष तंग करता है, उसका ध्यान रखिएगा, डायबिटीज वगैरह ना हो और हर्निया वगैरह की प्रॉब्लम ना हो, इसका हमें ध्यान रखना है। और हाँ, आपकी बॉस के साथ अंडरस्टैंडिंग थोड़ी कम होती है, तो मुझे लगता है कि किसी की बातें सुनना बहुत बड़ी कला है, चाहे आप उससे वैचारिक मतभेद कितने भी रखते हो, लेकिन don't oppose अगर वो आपका बॉस है तो। कन्या राशि की बात करते हैं, पेट का ध्यान रखना है, खास करके पेट के अंदर विकार बहुत तंग करते हैं, पर फाइनेंशियल स्टेटस बहुत अच्छा रहेगा, परिवार के अंदर मान सम्मान की वृद्धि होगी, एक नई खुशखबरी दे देते हैं, परिवार में कोई आपका कोई संतान इत्यादि बनने का भी योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तुला राशि की बात करते हैं, तुला राशि के जातक बहुत स्वाभिमानी होते हैं, सुंदर होते हैं, डिजाइनर होते हैं और क्रिएटिव होते हैं। इंडस्ट्री के अंदर, फिल्म इंडस्ट्री के अंदर गायन का क्षेत्र हो, तबला का क्षेत्र हो, डायरेक्शन का क्षेत्र हो, इनका बड़ा अच्छा नाम होता है। जजेस वगैरह में निर्णय देने की बात हो, नाप तोल के बोलने की बात हो, आपका जवाब नहीं है, you are outstanding. और इसी के अंदर चरित्र का ध्यान रखना है और खास करके आप एक बात का ध्यान रखिएगा, बहुत अधिक मांसाहार या शराब इत्यादि का सेवन ना करें, वो आपकी हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि की खास खूबी है, केयरिंग होते हैं, गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है, स्वाभिमानी होते हैं, टॉकेटिव होते हैं, बातचीत करना तो कमाल है। If you can change the opinion of other person, it is a great power at that talent वृश्चिक तुम रखते हो। मुझे लगता है अपने परिवार में अपने माँ बाप का सम्मान क्यों नहीं करते, उन पे तो तुम बहुत गुस्सा करते हो, थोड़ा ध्यान रखो। और हाँ, तुम स्मार्ट हो, अच्छे हो, लेकिन भीतर कोई तुम्हारा अपमान कर दे वो तुम्हें बर्दाश्त नहीं होता। मुझे लगता है इस चीज को संभाल के रखना है। धनु राशि, बहुत प्यारे हो, बातचीत तुम्हारी गजब की है, बॉर्न टीचर हो, बॉर्न मोटिवेटर हो, लेकिन जब गुस्सा आता है धोबी पछाड़ की तरह, फिर तुम बहुत वल्गर भी तो हो जाते हो ना, कितना गुस्सा करते हो। बचाओ अपने इस बात को। 2021 में आपको ध्यान रखना, पिछला साल तो ठीक नहीं गया था ना, स्वास्थ्य खराब हो गया था ना पिछले 2-3 महीने में, तो तुम बहुत परेशानियां उठाई हैं और पार्टनरशिप तुम्हें सूट नहीं करती है। और एक और बात, कान के कच्चे क्यों हो, दूसरों की बातों पे एकदम इतना भरोसा क्यों करते हो? तुम स्वयं बुद्धिमान हो, तुम अमेजिंग हो, अगर तुम मान सम्मान के साथ जियो। मकर राशि की बात करते हैं, मकर राशि के स्वामी शनि होते हैं, स्वभावता अक्खड़ तो होते ही हैं, लेकिन दोस्त बड़े बुद्धिमान होते हैं और खास करके पढ़े लिखे मित्र मिलते हैं तुमको। और मकर राशि वालों के लिए कहूंगा, पत्नी सुंदर होती है, स्मार्ट होती है, जॉब करने वाली होती है और तुम्हारे साथ निभाने वाली होती है। और तुम भी तो विदेश में, देश विदेशी कामों में और ऐसी कंपनियां जो विदेशी हैं उनके साथ मिलके जब काम करते हो या जॉब करते हो, मान सम्मान की प्राप्ति होती है। प्रॉपर्टी में ध्यान रखना, व्यर्थ झूठी गवाहियां अदालत में नहीं देनी, और अगर कोई केस चल रहे हो तो उसमें तुम विजयश्री तभी पाओगे यदि तुम सच्चे होगे। कुंभ राशि की बात कर लेते हैं, पत्नी बहुत तेज होती है, ऊंचे कुल की होती है, मान सम्मान वाली होती है, तो पत्नी का स्वागत करो ना, और अगर तुम स्त्री हो तो पति का स्वागत करो। तुम्हें अच्छे कुल का वर या वधु मिलने का सौभाग्य प्राप्त होता है। बोलते तो तुम गजब हो। यदि तुम्हारा गुरु शुक्र बुध का कॉम्बिनेशन पॉजिटिव हो जाए तो मैं राजा बना देता है। तुम एक बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर होते हो, नेता होते हो, क्योंकि टॉकिंग एबिलिटी तुम्हारी बहुत अच्छी है। मुझे लगता है फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से तुम्हें बहुत लाभ होगा। मीन राशि की बात कर लेते हैं। मीन राशि के जातक बहुत तार्किक होते हैं और साथ साथ सौंदर्य और साथ साथ इसी के साथ साथ जीवन के अंदर रस ग्रहणता तुम्हारा स्वभाव होता है। बुद्धिमान होते हो, टीचर होते हो और सबसे अच्छी बात यह होती है कि पैसे के दृष्टिकोण से थोड़ा परेशान रहते हो, लेकिन इसके बावजूद भी तुम्हें ध्यान रखना चाहिए अपनी सेहत का और खास करके फोड़े फुंसी ज़्यादा तंग ना करें, इसका आप विशेष ध्यान रखिए। स्किन इन्फेक्शन ज़्यादा ना हो। तो मुझे लगता है कि ये साल कुल मिला के संक्षेप में मैंने आपके बारे में बताया, अच्छा गुजरने वाला है। रोग की प्रतिरोधक क्षमता बनी रहे, इम्यून सिस्टम बनाए रखना बारह की बारह राशियों को। इसके लिए कहूंगा नींबू पानी पीते रहो। इसके लिए मैं एक बहुत बढ़िया उपाय देने जा रहा हूं सभी राशि वालों को कि दो उपाय करते रहिएगा। सवेरे उठ के एक गिलास गर्म पानी करिए, जब वो आधा रह जाए इतना उबालिए, उसमें आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच जीरा, थोड़ी दालचीनी, थोड़ी अदरक और थोड़ी सी हल्दी, जो कच्ची हल्दी होती है, और थोड़ा अगर इसके साथ साथ लौंग वगैरह मिला के काढ़ा बना लें, थोड़ा सा नींबू मिलाएं, बारह राशि वाले पिएं, इम्यून सिस्टम होगा स्ट्रांग। और एक दे रहा हूं महागुरु मंत्र, सवेरे सवेरे जब उठें तो थोड़ा गुड़ खाएं और गुड़ खा के एक कप जो गर्म पानी पी लोगे तो पता तुम्हें क्या क्या मिलेगा। तुम्हें जीवन के वो सभी सार तत्व मिल जाएंगे। तुम्हारी बॉडी के अंदर सारे का सल्फर तुम्हें मिल जाएगा, पोटेशियम तुम्हें मिल जाएगा, सारे कार्बोहाइड्रेट्स तुम्हें मिल जाएंगे, तुम्हें इतनी क्षमता शक्ति मिलेगी, कैल्शियम तुम्हें मिलेगा, तुम मृत्युंजय हो सकते हो, खास करके कोविड के नए रूप से बचने के लिए। और मैं सभी देशवासियों को उनके उज्जवल भविष्य के लिए भगवान से प्रार्थना करता हूं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। सभी को, सभी देशवासियों को, मेरे हिंदुस्तानियों को मेरा अनिल वत्स का बार बार नमन, प्रणाम।
तो ये थे हमारे साथ आचार्य अनिल वत्स जी, जिन्होंने हमें बताया कि 2021 कैसा रहेगा ज्योतिष के लिहाज से। इसमें उन्होंने हमें ये बताया कि देश के हिसाब से कैसा होगा, साथ ही साथ उन्होंने बताया कि 12 राशियों के जातकों के लिए ये साल कैसा रहेगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप, जैसे कि आचार्य जी ने बताया है कि क्या आपको सावधानियां रखनी है, वो रखेंगे और हम ये आशा करते हैं कि नया वर्ष जो है आप सबके लिए खुशियाँ लेकर आए। आप हमारे साथ यूँ ही बने रहिए और तमाम जानकारी के लिए यूँ ही देखते रहिए kundli tv.